दोस्तों सर्फराज खान के टेड़ सुरन और बंत के नियान वेरान लगाने के बावजूद भी भारती ग्रिक टीम हारने की कगार पर आगई तो दोनों ने अपने बयान में अपनी बल्ले बाजी से लेकर भारती टीम पर कुछ ऐसा कहा ना कि सुनको शायद आप भी भावु हो जाएंगे रो पढ़ेंगे इनके लिए आखरकार पंत और सर्फराज अपने अपने बयान में क्या कुछ कह कर गए इनके चौकाने वाले बयान का पूरा वीडियो आपको दिखाएंगे लेकिन उससे पहले एगर आप भी चाहते हैं कि इस मोड से भी भारती ग्रिक टीम जीत जाए तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा दोसु पहले टेस्स मैच में भारत का कमबैक कराने वाले जीत के पास लाने वाले थे सर्फराज खान और रिशब बंत चौते दिन के खेल की बात है जब सर्फराज ने सत्ता रंद से अपनी पारी की शिरुआत करी तो वे रिशब पंत ने भी मैदान में आकर उनका बखोबी साथ ने बाया इधर सर्फराज खान ने शतक जड़ा शतक के बाद डेर सो रंद तक बनाए और रिशब पंत भी भारत के जंडे को उपर ले जाते हुए अपनी बारी में 90 के स्ट्राइक ग्रेट से 5 छक्के नौ टीम का सारा बैलेंस बिगड़ गया और सारा प्रेशर सारा बनले बाजी का धरुंदार टॉप और मिडल ओर्डर पर ट्रांसवर हो गया ले देकर दोस्तो भारतिक रिगर टीम 465 रन बना पाई और टार्गेट दिया गया 107 रन का हैवालम यह है कि भारतिक रिगर टीम हार करने की कागार पर आचुगी है क्योंकि ऐसा तो नहीं कि न्यूजिलैंड की टीम पांचवे दिन आए और इतने लक्षे को ना बना पाए न्यूजिलैंड की टीम भले ही इस मैच को जीत जाएगी लेकिन दोस्तों फिर भी सरफराज और रिशपंत की पारी को सदा याद र नहीं रखता क्योंकि अगर आप अपने देश के लिए उतने रन नहीं बना पाए जो आपको किसी स्थिती में से निकाल कर जीत की तरफ ले जाएं तो आपकी बल्लेबाजी वाकई में मायने नहीं रखती है मेरे 1.500 रन अगर 200 होते या 200 तक स्कोर पहुँचा पाता तो शायद और जादा बहतर लगता इसलिए नहीं कि मैं अपने मैच में 12 शतक लगा पाया बल्कि इसलिए कि हमारी टीम का स्कोर परियाप तक टार्गेट तक पहुँचता जिसे डिफेंड करने में हमारे गेंदब है क्योंकि उनकी वज़े से ही उनके मौके देने की वज़े से ही हम यहां तक पहुच पाया और मैतने जन बना पाया उमीद है कि अगला मैंच हम ज़रूर जीतेंगे तो महीं दोस्तों रिशाप पंत ने भी कहा निन्यानवे पर आउट होने पर इतना दुख नहीं हुआ ज शतक नहीं लगा उस से फरक नहीं परता लेकिन देश के लिए उतने डंसकोर बूड़ पर नहीं लगा पाया कि हम न्यूजिलेंड से लड़ पाएं लेकिन फिर भी इस पारी का श्रे रोहितर कोहली भाई को दूँगा क्योंकि उन्होंने मेरा प्रोचान बढ़ाया था पह प्राज में से किसकी बल्ले बाजी साधा पहतर थी इस मैंच में नीचे कमेंड कर बताईएगा और सब्सक्राइब किजिए हमारे यूट्यूब चैनल को तन्यवाद